हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है आधुनिक आवर्त सारणी, जिसे हेनरी मोजले ने प्रतिपादित किया था। इससे लास्ट वीडियो में हमने पढ़ी थी मेंडलीफ की आवर्त सारणी, जिसमें उसने तत्वों को उनके परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित किया था, जबकि मोजले क्या करेगा, तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करेगा। अब बात आती है कि परमाणु क्रमांक क्या होता है। किसी भी तत्व के परमाणु में उपस्थित कुल इलेक्ट्रॉनों की संख्या को परमाणु क्रमांक कहा जाता है। परमाणु क्रमांक कैसे ज्ञात करते हैं उसे मैं इसी वीडियो में बीच में डिस्कस करूंगा। अभी के लिए मैं आपको बताता हूं कि मेंडलीफ का जो आवर्त नियम था कि तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमान के आवर्ती फलन होते हैं, उसको मोजले ने चेंज करके संशोधित किया और कहा कि तत्वों के गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांक के आवर्ती फलन होते हैं। यानी कि परमाणु क्रमांक के हिसाब से जब तत्वों को व्यवस्थित करते हैं तो निश्चित अंतराल के बाद समान गुणों वाले तत्वों में पुनरावृत्ति देखने को मिलती है। तो परमाणु क्रमांक के हिसाब से जब मोजले ने तत्वों को व्यवस्थित किया तो उसे किस प्रकार की सारणी मिली, उस सारणी को हम देखते हैं। तो आप देख सकते हैं इस सारणी को, इसमें आप ध्यान से देखिए कि जो खड़ी पंक्तियां हैं उनकी संख्या 18 है। ठीक है, 18 खड़ी पंक्तियां हैं, यानी कि आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या 18 है। मैंने आपको मेंडलीफ की सारणी में बताया था कि खड़ी पंक्तियों को कहते हैं वर्ग और जो क्षैतिज पंक्तियां होती है उन्हें कहा जाता है आवर्त। तो मोजले की आवर्त सारणी में 18 वर्ग थे और क्षैतिज पंक्तियां इसमें 7 हैं, यानी कि 7 आवर्त इसमें थे। पहला पॉइंट आपका क्लियर हो चुका होगा। अब बढ़ते हैं इस सारणी के सेकंड पॉइंट पर। इस सारणी को आप इकट्ठा रूप में देख रहे हैं, परंतु ये वास्तव में सारणी 4 ब्लॉक्स में डिवाइडेड है। अब मैं इसको डिवाइड करने वाला हूं, तो आप देख सकते हैं 4 ब्लॉक्स में इसको डिवाइड किया हुआ है। सबसे बाईं ओर वाला जो ब्लॉक है उसे कहा जाता है एस ब्लॉक, और जो बीच वाला ब्लॉक है उसे कहते हैं डी ब्लॉक, और सबसे दाहिनी ओर वाले ब्लॉक को कहा जाता है पी ब्लॉक, और नीचे दो दो लाइनें आप देख रहे हैं उसे कहा जाता है एफ ब्लॉक। किस आधार पर तत्वों को ब्लॉक्स में डाला गया, तो इसका आधार था कि वे तत्व जिनमें उनका अंतिम इलेक्ट्रॉन एस उपकोष में प्रवेश करता है उनको एस ब्लॉक में रखा गया। इसी प्रकार जिन तत्वों का अंतिम इलेक्ट्रॉन डी, पी और एफ उपकोष में प्रवेश करता है उसी के हिसाब से उन्हें इन ब्लॉक्स में रखा गया। तो आप समझ चुके होंगे ब्लॉक्स में डिवाइड क्यों किया गया। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि इस सारणी को हमें पढ़ना कैसे है, ऊपर से नीचे की ओर, बाएं से दाएं ओर या फिर दाएं से बाएं ओर। तो हम देख सकते हैं कि हाइड्रोजन से हीलियम पर जब हम जा रहे हैं तो परमाणु क्रमांक में इकाई वृद्धि हमें देखने को मिलती है, यानी कि हमें बाईं से दाईं ओर इस सारणी को पढ़ना है। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, हाइड्रोजन के बाद हम जाएंगे हीलियम पर, हीलियम के बाद हम जाएंगे लिथियम पर, लिथियम के बाद हम जाएंगे बेरिलियम पर, क्योंकि इसी क्रम में परमाणु क्रमांक में इकाई वृद्धि हो रही है। तो दो पॉइंट मैंने अभी तक आपको बताए हैं कि इस सारणी को चार ब्लॉक्स में डिवाइड किया गया है, S, D, P, F, and इस सारणी को हमें बाईं से दाईं ओर पढ़ना है। थर्ड पॉइंट है हमारा, आप पी ब्लॉक को ध्यान से देखिए, इसके बीच में हमें एक लाइन देखने को मिल रही है जो इस सारणी को दो पार्ट्स में डिवाइड कर रही है। तो ये लाइन क्या काम करती है? इस लाइन के बाईं ओर जितने भी तत्व हैं वे सभी धात्विक प्रकृति प्रदर्शित करते हैं। धात्विक प्रकृति का अर्थ है कि ये सभी तत्व विद्युत का चालन करते हैं, चमकीले होते हैं और ये तन्यता और अगाधवर्धिनता का गुण प्रदर्शित करते हैं। यानी कि इन्हें जब पीटा जाता है तो ये टूटते नहीं हैं, ये चपटे हो जाते हैं। जबकि इस लाइन के दाहिनी ओर वाले तत्व हैं वे अधात्विक प्रकृति प्रदर्शित करते हैं, यानी कि ये विद्युत का चालन नहीं करते, चमकीले नहीं होते और भंगुर प्रकृति के होते हैं। यानी कि जब इन्हें पीटा जाता है हथौड़े से तो ये छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं। तो इस प्रकार ये लाइन कार्य करती है। अब हम देख रहे हैं कि इस लाइन के ऊपर भी कुछ तत्व उपस्थित है। तो ये जो तत्व होते हैं जैसे कि सिलिकॉन, ये धातु और अधातु दोनों के गुण प्रदर्शित करते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ सिलिकॉन का। सिलिकॉन में जब धारा प्रवाहित की जाती है तो ये कुछ मात्रा में धारा का प्रवाह होने देता है, जो कि धातु का गुण है। जबकि इसे हथौड़े से पीटने पर ये छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाता है, यानी कि भंगुर प्रकृति प्रदर्शित करता है, जो कि अधातु का गुण है। ठीक है, तो अब मैं आपको इससे रिलेटेड, अ, कुछ क्वेश्चन पूछता हूँ, उसके आप आंसर कीजिएगा कि क्या फास्फोरस विद्युत का चालन करेगा। तो सबसे पहले आप सारणी में देखिए कि जो लाइन है उसके बाईं ओर है फास्फोरस या फिर दाहिनी ओर। तो हमें दिख रहा है कि फास्फोरस लाइन के दाहिनी ओर है और दाहिनी ओर जितने भी तत्व होते हैं मैंने आपको बताया वो क्या होते हैं, अधातु, और अधातु विद्युत का चालन नहीं करते। और मैं आपसे पूछ लूँ कि जिंक चमकीला होगा या फिर नहीं होगा, तो चूंकि जिंक इस लाइन के बाईं ओर स्थित है, यानी कि ये एक धातु है, तो ये चमकीली प्रकृति शो कर सकता है। ठीक है, और अगर मैं आपसे पूछ लूँ कि सिलिकॉन विद्युत धारा प्रवाहित करेगा या फिर नहीं करेगा, तो इसके लिए आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि सिलिकॉन उपधातु है, ये धातु का भी गुण प्रदर्शित करता है और अधातु का भी गुण प्रदर्शित करता है, तो ये कुछ मात्रा में विद्युत धारा का प्रवाहित करता है। तो इस प्रकार से हम धात्विक और अधात्विक गुणों को इस लाइन के माध्यम से सेपरेट कर सकते हैं। तो थर्ड पॉइंट आप समझ चुके होंगे। बढ़ते हैं फोर्थ नंबर पॉइंट पर। फोर्थ नंबर पॉइंट पर हम डी ब्लॉक को डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं। आप एस ब्लॉक और पी ब्लॉक को ध्यान से देखिए, इसमें कोई भी वैकेंट प्लेस आपको नहीं दिख रहा है, जबकि जो डी ब्लॉक है उसमें आप दो वैकेंट प्लेस यहाँ पर देख सकते हैं। ये वैकेंट प्लेस किस लिए है इसको अब हम समझते हैं। तो यहाँ पर जो पहला वैकेंट प्लेस जो छठे आवर्त में है उसमें कुल मिलाकर पंद्रह तत्व होते हैं।
उन पंद्रह में से एक लेंथेनम को यहाँ पर प्रदर्शित किया जाता है। शेष चौदह तत्वों को नीचे की ओर एफ ब्लॉक के पहली लाइन में प्रदर्शित किया जाता है। चूंकि ये तत्व लेंथेनम से स्टार्ट होते हैं, इसलिए एफ ब्लॉक की जो पहली पंक्ति होती है उसे कहा जाता है लेंथेनॉइड्स। ठीक है, जो एफ ब्लॉक की पहली पंक्ति है उसकी वास्तविक स्थान कहाँ पर है? डी ब्लॉक के इस वैकेंट प्लेस में इसका वास्तविक स्थान है। जबकि जो सातवें आवर्त में वैकेंट प्लेस हमको दिख रहा है, यहाँ पर एफ ब्लॉक की जो दूसरी लाइन है उसका स्थान है, उसके पंद्रह तत्व यहाँ पर आने चाहिए, जबकि इसको यहाँ से हटा करके एफ ब्लॉक की दूसरी लाइन में रखा गया है। चूँकि यह तत्व एक्टिनियम से स्टार्ट होते हैं, इस कारण से इसे एक्टिनोइड्स सीरीज कहा जाता है। तो जो एफ ब्लॉक के पहले दो तत्व हैं केवल उनको ही डी ब्लॉक में प्रदर्शित किया जाता है। अब इसका कारण क्या है कि इन्हें अलग से रखा गया है, तो चलो हम क्या करते हैं कि इन एफ ब्लॉक के तत्वों को अपनी सही जगह पर स्थित करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सारणी कितनी लंबी विस्तृत हो चुकी है, इसकी लंबाई अनियमित रूप से बढ़ चुकी है, जबकि हमने तत्वों का वर्गीकरण किया था कि हम इनका अध्ययन आसानी से कर सकें। अगर हम एफ ब्लॉक के तत्वों को वापस से अपनी जगह पर रख देंगे तो अध्ययन करना मुश्किल हो जाएगा, इस कारण से इन्हें नीचे की ओर रखा जाता है। साथ ही अगर ये यहाँ पर रहेंगे तो वर्गों की व्यवस्था भी बिगड़ जाएगी। जैसा कि आप देख सकते हैं वर्तमान में अठारह वर्ग है, परंतु अगर इन्हें रख दिया जाता तो कुल बत्तीस वर्ग हमें प्राप्त होते, जिससे कि सारणी बहुत ही कठिन हो जाती। तो आप समझ चुके हैं चौथा पॉइंट भी कि जो एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं उनको डी ब्लॉक से हटाकर नीचे की ओर रखा गया है। ठीक है, चार पॉइंट्स आपके क्लियर हो चुके होंगे। अब बढ़ते हैं पांचवें पॉइंट पर। पांचवा पॉइंट है कि इस सारणी में जो स्पेसिफिक स्थान है वहां पर जो तत्व उपस्थित होते हैं उनको अलग नाम से पुकारा जाता है। जैसे कि एस ब्लॉक का जो पहला वर्ग है उस पहले वर्ग के तत्वों को कहा जाता है क्षार धातुएं। क्या कहा जाता है? क्षार धातुएं। जबकि एस ब्लॉक के दूसरे वर्ग के तत्वों को कहा जाता है क्षारीय मृदा धातुएं। साथ ही जो पी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं उनको कहा जाता है निरूपक तत्व। तीन चीजें मैंने आपको बताई है। एस ब्लॉक के पहले वर्ग को क्षार धातुएं, दूसरे वर्ग को क्षारीय मृदा धातुएं, पी ब्लॉक के तत्वों को निरूपक तत्व, और जो सबसे आखिरी वर्ग आप अठारहवां वर्ग देख रहे हैं इसमें सभी अक्रिय गैसों को रखा गया है, इस कारण इसे कहा जाता है अक्रिय वर्ग। और जो सत्रहवां वर्ग है उसे कहा जाता है हेलोजन वर्ग। ठीक है, तो चार वर्ग मैंने आपको बताए हैं। पहले वर्ग को कहा जाता है क्षार धातुएं, दूसरे वर्ग को क्षारीय मृदा धातुएं, सत्रहवें वर्ग को हेलोजन और अठारहवें वर्ग को कहा जाता है अक्रिय वर्ग। और पी ब्लॉक को मैंने आपको बताया कहा जाता है निरूपक तत्व। ठीक है, और जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं उन्हें कहा जाता है संक्रमण तत्व।
अब चूंकि एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स डी ब्लॉक से ही बाहर निकाले गए हैं, यानी कि डी ब्लॉक के अंदर के ही हैं, तो एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स को कहा जाता है अंतः संक्रमण तत्व। ठीक है, तो मैं नाम वापस से रिपीट करता हूँ। पहले वर्ग को कहा जाता है क्षार धातुएं, दूसरे वर्ग को क्षारीय मृदा धातुएं, सत्रहवें वर्ग को कहा जाता है हेलोजन, अठारहवें वर्ग को कहा जाता है अक्रिय वर्ग, पूरे पी ब्लॉक को कहा जाता है निरूपक तत्व और पूरे डी ब्लॉक को कहा जाता है संक्रमण तत्व और साथ ही एफ ब्लॉक को कहा जाता है अंतः संक्रमण तत्व। तो मैंने आपको इनके नाम भी अलग से बता दिए हैं। अब हम आते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पर। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा कि जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे जाते हैं और आवर्त में बाएं से दाईं ओर जाते हैं तो क्या-क्या परिवर्तन हमें देखने को मिलते हैं। तो मैं यहाँ पर एग्जाम्पल लेता हूँ बोरोन और एल्यूमिनियम का। तो बोरोन की परमाणु संरचना और एल्यूमिनियम की परमाणु संरचना मैंने आपको दिखा दी, ठीक है। तो इन दोनों को ध्यान से देखिए कि इनके बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान है, परंतु एल्यूमिनियम में एक कोश अधिक है। देख पा रहे होंगे आप, यानी कि वर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर कोश की संख्या में वृद्धि होती है, परंतु बाह्यतम कोश का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास समान रहता है, यानी कि एक ही वर्ग के सभी तत्वों के गुण लगभग समान होते हैं, क्योंकि उनकी बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होती है। जबकि अगर हम आवर्त में बाएं से दाएं ओर जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन की संख्या में इकाई वृद्धि होती है। जैसे कि मैं बोरोन और कार्बन का एग्जाम्पल लेता हूँ। बोरोन का परमाणु क्रमांक है पाँच, यानी कि इसमें उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है पाँच, जबकि कार्बन में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या है छः, यानी कि आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर इलेक्ट्रॉन की संख्या में इकाई वृद्धि होती है। तो इस प्रकार से मैंने इन छह पॉइंट्स को आपको डिटेल में समझा दिया है। इन्हीं पॉइंट्स पर यह आवर्त सारणी पूरी तरह से आधारित है। तो आज हमने इसका पूरा ढांचा क्लियर किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम 7.9 नंबर टॉपिक डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है गुणों में आवर्तिता। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।